हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे I T fitter fighter channel में। तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन होगा उसे ऑन कर लीजिएगा, जिससे कोई भी वीडियो हम अपलोड करें आपके पास पहुंच जाए। आज की इस, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पचास क्वेश्चन है टोटल, और हर क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन भी करने की कोशिश करेंगे ताकि कम समय में हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्वेश्चन को सॉल्व करा सकें। और सबसे बड़ी बात यह कि वीडियो को अगर आप अंत तक देखते हैं तो बहुत कुछ आप यहाँ से सीख के जाएंगे। अगर वीडियो को स्किप कर देंगे तो फिर आपको कुछ सीख कुछ भी सीखने को आपको नहीं मिलेगा, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिएगा। आपको यहाँ पे हम ट्रिक भी बताएंगे कैसे आपको इस चीज़ों को याद करना है, और इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जामों में आते हैं। और ये boring technician live test one के प्रैक्टिस सेट से लिहाज से जो सिलेबस के अकॉर्डिंग है उससे यहाँ पे क्वेश्चन बनाए गए हैं। तो अगर आप बोरिंग टेक्नीशियन का फॉर्म फिल किए हैं तो ये वीडियो अंत तक देखिएगा। अगर अदर एग्जाम की तैयारी करें तो भी इस वीडियो को आप देख सकते हैं, ऐसा नहीं कि क्वेश्चन और एग्जामों में ये नहीं आते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था तीन बजकर तीस मिनट पर दोनों सुइयों के बीच का कोण कितना होता है। तो जब भी दो आपका समय दिया हो और पूछे घंटे और मिनट की जब समय दिया हो उसमें पूछे कि दोनों सुइयों के बीच का एंगल कितना होता है। देखिए आपको तो फार्मूला प, प, पता ही होगा क्या है कि ग्यारह बटे दो एम माइनस तीस एच। ठीक है, अब इसमें कैसे लगाते हैं फार्मूले में, यहाँ पर थीटा बराबर होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे जैसे दिया तीन, तीन क्या है हमारा घंटा है, तो एच की जगह पे हम तीन लिख देंगे, और यहाँ पे फिर तीस क्या है हमारा मिनट है, तो मिनट की जगह पे हम तीस लिख देंगे। तो यहाँ से इसको कैलकुलेशन करके यहाँ पे थीटा का मान आ जाएगा। अब यहाँ पे हम ट्रिक बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे यहाँ पे रेशियो हमारा कितना बन रहा है, वन रेशियो टेन, लेकिन अब एक ही रेशियो से काम थोड़ी चलेगा, हम कम से कम यहाँ पे चार से पाँच रेशियो सीखने वाले। चार से पाँच रेशियो को मतलब ये है कि मान लो अगर यहाँ पे क्वेश्चन में दूसरा टाइप का हो, सात रेशियो पैंतीस है, मतलब सात बजकर पैंतीस मिनट पूछा जाए कि सात बजकर पैंतीस मिनट में दोनों सुइयों के बीच का कोण कितना होगा। अगर आप या फिर पूछ लिया जाए पाँच रेशियो तीस के बीच में कितना, पाँच बजकर तीस मिनट के बीच में दोनों सुइयों के बीच कितना कोण बनेगा, तो ये पूछे जाए तो ये मिनट सेकंडों में क्वेश्चन कैसे सॉल्व करेंगे, इसको ऐसे सॉल्व करेंगे। और हाँ देखिए आप लोगों ने पढ़ा भी है लेकिन क्या चीज़ें याद नहीं हो रही थी ना, तो इसको सीरियल से अगर आप याद करें, क्योंकि जो आपने वीडियो देखा उसमें आपने सीरियल से नहीं देखा, इस इस वजह से आपको टफ लगा होगा। देखिए हम याद करने का आपको ट्रिक बताते हैं।
आपको स्टार्टिंग से याद करना, वन रेशियो फोर याद करना। वन रेशियो फोर में क्या है, वन रेशियो फोर जब भी बने तो उसमें हमको क्या करना है, जो मिनट होता है उसमें मिनट गुणते टू, ये हमारा फार्मूला होगा कि जो हमारा अगर हमारा वन रेशियो फोर बन रहा है तो उसमें हमारा मिनट में दो का गुणा कर देंगे। एग्जाम्पल में अगर मान लो यहाँ पे पूछ लिया जाए, एग्जाम्पल में हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है। क्वेश्चन हमारा है छः बजकर चौबीस मिनट है, ठीक है। छः बजकर चौबीस मिनट में दोनों सुइयों के बीच में कितना एंगल बनेगा, तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो वन रेशियो फोर आ रहा है ना, तो वन रेशियो फोर। अब यहाँ पे हमने चेक कर लिया कि वन रेशियो फोर आ रहा था। अब आपको तुरंत क्या करना है, यहाँ पर चौबीस जो हमारा क्या है ये मिनट है, चौबीस में दो का गुणा कर देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, माइन अड़तालीस आ जाएगा। लेकिन फार्मूले में हमारा क्या माइनस है, इसमें हम माइनस लगा देंगे, है ना, आया ना समझ में। तो इसी प्रकार से हमने किसका बताया, वन रेशियो फोर का बताया। अब क्या हमने बताया, माइनस मिनट में दो का गुणा करना है, ठीक। अब सेकंड ट्रिक देखिए, अब वन रेशियो फाइव का देखते हैं। सीरियल से अगर चीज़ों को याद करेंगे तो आपको याद रहेगा। वन रेशियो फाइव में क्या होगा, वन रेशियो फाइव में होगा मिनट भागे टू, इसमें भी माइनस है तो जो मिनट होगा उसमें दो का भाग देना और माइनस लगाना। हमें बताएंगे माइनस प्लस क्यों लगाते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट है, आप इसका भी एग्जाम्पल देख लेते हैं। चलिए, अब वन रेशियो फाइव में एग्जाम्पल मान लो हमारा क्वेश्चन है तीन बजकर चार बजकर बीस मिनट है, ठीक। इसमें हमारा कितना रेशियो बन रहा है, वन रेशियो फाइव बन रहा है, ठीक है। अब तुरंत हम क्या करेंगे, हमारा formula minus M upon two है तो बीच में हम दो का भाग देंगे तो हमारे कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। और पहले माइनस से माइनस मतलब दस डिग्री का यहाँ पर दोनों सुइयों के बीच में हमारा क्या बनेगा, एंगल बनेगा चार बजकर बीस। तो हमने ये किसका बताया, वन रेशियो फाइव का बनाया, अगर वन रेशियो फाइव बने, ठीक है। अब इसके बाद वन रेशियो फाइव का फिर से बताएं, माइनस मिनट अपान टू। अब वन रेशियो सिक्स में क्या होगा, वन रेशियो सिक्स का अगर बने तो वहाँ पर केवल मिनट अपान टू कर देंगे, यहाँ पे माइनस नहीं होगा। अब यहाँ पे माइनस है, यहाँ पर प्लस है, ऐसा क्यों है, क्योंकि जैसे हमने एग्जाम्पल लिया था चार बजकर, क्या लिया था एग्जाम्पल, चार बजकर बीस मिनट, तो यहाँ पर आप घड़ी देख रहे हैं, ये हमारा यहाँ पे कितना होता है, छः होता है, यहाँ पे हमारा पाँच होता है, ठीक है, ये चार होता है। तो थोड़ा सा देख लीजिएगा, यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे चार है। अब यहाँ पे सुई है, अब यहाँ पे अभी कितना बजा है, ये चार बजा है, लेकिन जब चार बीस होगा तो हमारी जो सुई होगी चार बीस में हमारी कहाँ पर आ जाएगी, आ, कुछ यहाँ आ जाएगी, है ना। जो आ, क्या होगी हमारी जो मिनट की सुई होगी, देखिए फिर से यहाँ पे ये चार की सुई यहाँ पर आ जाएगी, कुछ इस प्रकार से होगी जो ये है, ठीक है। ये कौन सी सुई है, ये मिनट की सुई है, जो ये छोटी वाली सुई है घंटे की सुई है। तो ये हमारे इस प्रकार से चार बीस होगा। कहने का मतलब है जब हमारी मिनट वाली सुई घंटे वाली सुई से पीछे होगी तो माइनस का चिन्ह होगा। तो यहाँ से हम समझ सकते हैं कि चार बजकर बीस मिनट में हमारी मिनट वाली सुई घंटे से पीछे होगी, है ना। चार से थोड़ा आज आगे, चार बार चार से थोड़ा आगे आ जाएगी मिनट घंटे वाली सुई, और जो मिनट वाली सुई होगी वो चार के बिल्कुल सामने होगी, तभी तो उसको हम बीस बोलेंगे ना। तो चार बजकर बीस मिनट, तो घंटे जब घंटे वाली सुई से मिनट वाली सुई पीछे हो तो वहाँ पर माइनस चिन्ह लगाते हैं, है ना। तो ठीक, ये आपको चीज़ समझ में आई। अब यहाँ पे जैसे वन रेशियो हमने क्या बताया, वन रेशियो फाइव का फार्मूला आपको बताया हमने, माइनस मिनट अपान टू। तो हमारा निकल के क्या आता था यहाँ पे, तो वहाँ पे जो भी एंगल आएगा वो हमारा माइनस में आएगा, ठीक है। जैसे एग्जांपल हमने फिर से बता दी चार रेशियो बीस, ठीक। तो यहाँ पे पाँच का हम दो का भाग दिया तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे पाँच आ जाएगा ना, सॉरी दस आ जाएगा। दो का भाग जब दस बीस में देंगे, क्योंकि मिनट है ना, मिनट हमारा क्या है इसमें बीस है, बीस में दो का भाग दिया दस आया, लेकिन इसमें हम माइनस लगाएंगे तो हमारा राइट आंसर क्या होगा, माइनस दस डिग्री होगा। इसी प्रकार से जब हमने दूसरा आप दूसरा ट्रिक हमने आपको बताया वन रेशियो सिक्स पूछा जाए, ठीक है। वन रेशियो सिक्स का फार्मूला क्या होगा, मिनट अपान टू, इसमें माइनस नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जब हम कोई भी इसका समय लेंगे, कोई भी जिस जिसमें भी हमारा रेशियो बनेगा, मान लो पाँच पाँच बजकर तीस मिनट है, तो इसमें हमारा क्या होगा, देखिए फिर हम घड़ी बना लेते हैं, ये हमारा छः है, ये हमारा पाँच है, ठीक है। अब यहाँ पर ये हमारा पाँच बजा, ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारा पाँच बजा। देखिए समझने की कोशिश कीजिएगा, ये हमारा पाँच बजा है। अब इसको हम साढ़े पाँच बजा लेते हैं। देखिए साढ़े पाँच बजे देखिए क्या आएगा, ये जो मिनट वाली, ये कौन सी है, मिनट वाली सुई, ये यहाँ पर आ जाएगी। तो ये पाँच बजकर तीस मिनट हो गया, मतलब कि क्या हो गया, जो मिनट वाली सुई है घंटे से आगे आ गई, ये घंटे वाली सुई है, ये मिनट वाली सुई। तो घंटे वाली सुई से जब मिनट मिनट वाली आगे आ जाती तो चिन्ह हमारा क्या आएगा, प्लस आएगा, इसलिए हमारा यहाँ पे चिन्ह प्लस होता है। अगर ये सुई यहाँ पे सवा पाँच बजाती तो यहाँ पर क्या होता, फिर हमारा यहाँ पे माइनस का चिन्ह आता है। इस प्रकार से यहाँ पे प्लस माइनस का चिन्ह आता है। तो ये आपको बात समझ में आ गई होगी। तो हमने यहाँ पे one ratio five one ratio five का सीख लिया। वन रेशियो फाइव में क्या होगा, minus minute minus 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 minute upon two होगा। वन रेशियो सिक्स में क्या होगा फार्मूला, मिनट अपान टू। कितना सिंपल, आपको थीटा बराबर इतना एंगल कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं, क्योंकि एग्जाम में समय का ध्यान रखना है, इसलिए तुरंत आपको लगाना है। अब दो और याद कर लेते हैं, जब इतना याद कर लिया है आप कौन कौन सा याद कर लेते हैं, वन रेशियो एट का याद याद कर लेते हैं। जब भी वन रेशियो एट बने, वन रेशियो एट बने तब वहाँ पे फार्मूला लगाएंगे मिनट माइनस घंटे, मिनट माइनस घंटे गुणते दो, ठीक है। मतलब कि अगर ये हम एग्जाम्पल हम लेते हैं, चलिए वन रेशियो एट का हम एग्जाम्पल ले लेते हैं। वन रेशियो एट का चार बजकर बत्तीस मिनट के बीच, चार बजकर बत्तीस मिनट में दोनों सुइयों के बीच में एंगल कितना होगा, तो यहाँ से कितना आ जाएगा, वन रेशियो एट आ जाएगा ना जब भाग देंगे। ये हम केवल चेक करते हैं, इससे हमारा कोई मतलब, हम चेक करेंगे वन रेशियो एट आ रहा है कि नहीं आ रहा, तभी हम वो ट्रिक अप्लाई करेंगे। तो वन रेशियो एट आ रहा, ठीक है, चार अट्ठे बत्तीस आ रहा। अब यहाँ पे हम एक ट्रिक लगाएंगे और तो फिर हम, ठीक है। अब यहाँ पे हमने फार्मूला में क्या लिखा, एम लिखा, एम का मतलब मिनट, तो मिनट हमारा कितना है, बत्तीस है, ठीक है। फिर घंटा कितना है यहाँ पे, चार दिया, तो चार यहाँ पे लिख लिया, तो बत्तीस माइनस चार कितना गया, अट्ठाईस हुआ, ठीक है, अट्ठाईस हुआ। अब यहाँ पे हमने गुणा कर दिया, दो का कर दिया, ठीक ठीक। अब यहाँ पे अट्ठाईस और फिर कितना आ जाएगा, यहाँ पे कैलकुलेशन कर लेते हैं, आठ दून सोलह की छः, दो दून चार, एक छप्पन, तो छप्पन डिग्री आ जाएगा, ठीक। ये हमारा आंसर हो जाएगा तुरंत। तो अगर आपसे पूछा जाए चार बजकर बत्तीस मिनट में दोनों सुइयों के बीच में एंगल कितना होगा, तुरंत आपको माइंड में लग, लगाना है कि बत्तीस मिनट को घंटे में घटाना है, बत्तीस माइनस चार आया हमारा अट्ठाईस, और उसमें दो का गुणा करना है, अट्ठाईस दूना छप्पन, राइट आंसर। तो ऐसे तुरंत सॉल्व कर लेना है। तो वन रेशियो हमने एट का भी सीख लिया। वन रेशियो एट में हमने सीखा कि मिनट माइनस घंटे गुणते दो। अच्छा, यहाँ पे पहले मिनट क्यों होता है, क्योंकि मिनट वाली डिजिट बड़ी होती है ना, चालीस होता है, और घंटा क्या होता है, छोटा होता है, घंटे एक एक ही डिजिट में नंबर होता है, ठीक है। यहाँ पे ऐसे याद कर लेते हैं। अब यहाँ पे हमको वन रेशियो टेन का याद करना है। वन रेशियो टेन में फार्मूला क्या होगा, वन रेशियो टेन के लिए मिनट में हम ढाई का गुणा कर देंगे। कितना गुणा कर देंगे, ढाई का गुणा कर देंगे, तो जो भी हमारा मिनट होगा उसमें गुणा कर देते हैं। अब चलिए सवाल पे आते हैं तुरंत। तीन बजकर तीस मिनट में, अब वहाँ देखिए वन रेशियो टेन का बन रहा है ना, तीन का भाग देंगे तीस में तो वन रेशियो टेन आ रहा है। तो जब भी हमने देखा वन रेशियो टेन बन रहा है तो मिनट में हमने ढाई का गुणा कर देना, तीस two point two point five, तुरंत ऐसे पचहत्तर पचहत्तर, ये आ गया हमारा पचहत्तर। और इसमें हमारा चिन्ह क्या होता है, हमारा प्लस का होता है। क्यों होता है, क्योंकि अगर देखो आप घड़ी बना लिए, ये घड़ी हमारी है, ये हमारा तीन है, देखो घड़ी बनाते हैं तीन बजकर तीस मिनट में प्लस अधिक पचहत्तर डिग्री आएगा, ये हमें कंफर्म हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखना है प्लस में आएगा क्यों माइनस में आएगा, क्योंकि हमारा प्लस में भी दिया माइनस में दिया, तो कैसे चेक करेंगे, ऐसे चेक करेंगे। हमने एक घड़ी बनाया, यहाँ पे पॉइंट लगाया, यहाँ पे हमारा तीन बजा है, ठीक है। अभी कितना बजा है ये हमारा तीन बजा है। अब यहाँ पे कलर चेंज कर लेते हैं, फिर इसके बाद आप तीन तीन तीस बजा लेते हैं, तो जो मिन ये मिनट वाली कौन सी सुई है हमारी, मिनट वाली सुई, ये घंटे वाली सुई। तो जब मिनट वाली सुई यहाँ पर आ जाएगी, ये यहाँ पर हमारा छः होगा, यहाँ पर तीन होगा, तो और यहाँ पे बारह होगा, तो मतलब क्या होगा, ये हमारा साढ़े तीन बज गया। लेकिन अब क्या है, घंटे वाली सुई से मिनट वाली सुई आगे आ गई, ये यहाँ से घूमते हुए इधर आ गई, तो क्या होगा, यहाँ पे प्लस हो जाएगा, तो राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा, ठीक। यहाँ से ऐसे इसको सॉल्व करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। इसी प्रकार से और भी क्वेश्चन है, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है, पूरा वीडियो अंत तक देखिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा फ्रेंड्स। हम्म चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया प्रतिरोध का मात्रक क्या है। तो प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। ओम को कैसे डिनोट करते हैं? ओम को ऐसे डिनोट करते हैं, ठीक है, इस प्रकार से ऐसे, ठीक है। फिर से एक बार बना देते हैं, आप बना लेते होंगे। ओम को इस प्रकार से डिनोट करते हैं। आप प्रतिरोध को कैसे डिनोट करते हो? तो ये हमारा रेजिस्टेंस होता है, और प्रतिरोध क्या होता है? एक प्रकार की रुकावट होती है ना, ये आप जानते होंगे, आपने अच्छे से समझा भी है। अब यहाँ पे जान लेते हैं कूलाम किसका मात्रक। कूलाम हमारा आवेश का मात्रक होता है। जूल किसका मात्रक होता है? जूल हमारा कार्य का मात्रक होता है, ऊर्जा का मात्रक जूल होता है ना, इस प्रकार से याद रखना है। वाट किसका मात्रक होता है? शक्ति का मात्रक होता है। मिनट वाली सुई एक मिनट में कितनी डिग्री का कितनी डिग्री का एंगल बनाती है? तो मिनट वाली सुई हमारी छः डिग्री का एंगल बनाती है। आपको पता होगा ना कैसे ये निकालते हैं, तो अगर नहीं आता है, वैसे हमने वीडियो में जो आपको भेजा था बोरिंग टेक्नीशियन कोर्स में, तो उसमें काफ़ी अच्छे से बताया गया था कि मिनट वाली सुई है जो है क्या एक चक्कर लगाती है, तो वो हमारा क्या, जब एक चक्कर पूरा मिनट वाली सुई लगा लेती है तो उसको क्या कहते हैं, साठ मिनट में हमारा एक घंटा होता है ना फ्रेंड्स। तो साठ मिनट बराबर देखिए जब पूरा एक चक्कर, देखिए फिर से देख लीजिए, मिनट वाली सुई जब पूरा एक चक्कर लगा लेती है तो उसे हम बोलते हैं साठ मिनट या एक घंटा बोलते हैं। अब जब पूरा एक चक्कर मिनट वाली सुई ने लगा लिया है तो वो मतलब क्या इसको बोल सकते हैं कि तीन सौ साठ डिग्री उसने तय कर लिया। तो यहाँ पे साठ डिग्री साठ मिनट बराबर यहाँ पे तीन सौ साठ, ठीक, जीरो से जीरो कट गया, फिर से चला गया साठ बराबर तीन सौ साठ, हम्म जीरो से जीरो कट गया, फिर एक एक मिनट बराबर यहाँ कितना आ जाएगा, छः छः छत्तीस, एक मिनट बराबर छः डिग्री। फिर से समझ लीजिए कैसे क्वेश्चन करना है। मिनट वाली सुई एक मिनट में कितनी डिग्री का एंगल बनाती है? आपको पता है कि ये जब मिनट वाली सुई एक पूरा चक्कर लगाती है तो हमारा क्या कहलाता है, वो साठ मिनट कहलाता, क्या कहलाता है हमारा साठ मिनट कहलाता है या एक घंटा कहलाता है। तो अब जब एक पूरा चक्कर उसने लगा लिया तो उसको बोलेंगे तीन सौ साठ डिग्री। अब जब तो साठ मिनट बराबर कितना हो जाएगा तीन सौ साठ और जीरो जीरो कट गया, छः छः छत्तीस, एक मिनट बराबर छः डिग्री हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, यहाँ पे अगर पूछता कि सेकंड वाली सुई एक सेकंड में कितनी डिग्री के एंगल बनाती है तो छः डिग्री। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्याकुल में आ, कौन सी संधि है? तो व्याकुल में हमारा विधन आकुल, विधन आकुल, ठीक है, कौन सा होता है यहाँ पे विधन आकुल, ये हमारी संधि होती है इसकी। ठीक है, आप कैसे पहचानते हैं कि कौन सी संधि है? आपको मैम ने बताया था, जो हमने वीडियो अपलोड किया तो उसमें मैम ने क्या बताया था कि जिसमें भी आधा अक्षर लगा हो, क्योंकि यण संधि में क्या होता है, रण होता है। रण का मतलब है कि जब भी कोई लड़ाई होती है तो उसमें से आधे लोग बच के आते हैं, तो मतलब कि यण संधि में आधा अक्षर होता है, वहाँ पर हम पहचान लेते हैं। तो इसमें आधा अक्षर वाह है तो यहाँ से हम पहचान लेंगे हमारी यण संधि होगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे यहाँ पे पूछा गया उचित भिन्न निकालो, इसका मान निकालना तो किस प्रकार से निकालेंगे। देखिए एक यहाँ पे एक ट्रिक समझिएगा, छोटी सी ये बात है। वन इसको हम क्या लिख सकते हैं, ये हमारा जो लिखा है इसको क्या लिख सकते हैं, अगर इसको हम लिखेंगे तो दो का इसमें गुणा करेंगे, दो एक कम दो, और इसमें एक में जोड़ देते हैं तो क्या आ जाता है, तीन बटे दो आ जाता है। इसको हम ये भी तो लिख सकते हैं फ्रेंड्स, क्या लिख सकते हैं, one plus one upon two, one plus one upon two. अगर one plus one upon two को सॉल्व करेंगे तो भी तो हमारा तीन बटे दो ही आएगा। कैसे, दो एक कम दो तो तीन बटे दो, तो ये आया है। तो हमारे कहने का मतलब ये जो सवाल है इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, नौ प्लस बटे पाँच बटे सात प्लस पाँच प्लस तीन बटे सात, ऐसे लिख सकते हैं ना, मतलब कि बिल्कुल लिख सकते हैं जैसे भी हमने एग्जाम्पल से समझाया। तो नौ पाँच हम जोड़ लेते हैं तो कितना हो गया, ये हम चौदह हो गया ना, इसको हम चौदह लिख लेते हैं अलग, ठीक, चौदह हमने लिख लिया, यहाँ पे प्लस लगा लिया। अब यहाँ पे अंदर कितना बचा, पाँच बटे सात प्लस तीन बटे सात, ये बचा, ठीक है, आ रहा है ना समझ में। अब यहाँ पे हर क्या है हमारा समान है, जब हर समान होता है, ये नीचे वाला क्या होता है हर होता है, ऊपर वाला अंश होता है। जब हर समान होता है तो अंश क्या होता है जुड़ जाता है। तो पाँच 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 तीन कितना हो गया, आठ हो गया। तो चौदह प्लस पाँच तीन आठ बटे सात, देखिए आ रहा होगा आंसर। देखिए फिर से देखिएगा कितना आया था हमारा, बाहर आया था चौदह प्लस और अंदर कितना आया था पाँच तीन आठ बट्टे सात। देखिए आ रहा आंसर कहीं, ये आ रहा चौदह सही आठ बट्टे सात, ठीक है। तो यही हमारा राइट आंसर हो जाएगा, चौदह सही आठ बट्टे सात। फिर से देख लेते हैं कहीं गड़बड़ तो नहीं है। आ, दस और चार चौदह सही है, ठीक है। हाँ, क्वेश्चन में थोड़ा सा एक यहाँ पे एक क्वेश्चन में घुमाया हुआ है, हम ही ने <laughs> थोड़ा सा यहाँ पे घुमा के दिया था। यहाँ पे पूछा गया उचित भिन्न, देखिए हमने हल किया तो हमारा क्या आया चौदह सही आठ बटे सात। आपको पता है फ्रेंड्स उचित भिन्न क्या होती है, उचित भिन्न ये होती है कि जो अंश का मान होता है वो हर के मान से छोटा होना चाहिए। एग्जाम्पल दो बटे पाँच, तो ये हमारी उचित भिन्न है, दो बटे पाँच क्या उचित भिन्न, हमारा अंश छोटा होना चाहिए हर से। इसी प्रकार से अगर अनुचित भिन्न की बात करें तो हमारी अनुचित भिन्न क्या होती है छः बटे पाँच, तो ये हमारी अनुचित भिन्न है। क्यों? क्योंकि हमारा अंश का जो मान है ये हर से बड़ा है, ठीक है। अंश का मान क्या, अंश के मतलब जो हर का मान है अंश से बड़ा, ठीक है। हमारा हर बड़ा होना चाहिए, अगर हमारा अंश छोटा है तो हमारी अनुचित भिन्न है, ठीक है, ये हम समझ लिए। तो यहाँ पर हमारा जो यहाँ पे आप जो हमने सॉल्व किया तो यहाँ पे हमारा कितना आया था चौदह सही आठ बटे सात आया था। तो ये हमारी कौन सी भिन्न है, ये हमारी अनुचित है। क्यों? क्योंकि हमारा अंश का मान जो है हर से बड़ा है, आठ बटे सात आ रहा है ना, तो हर क्या है इसमें अंश का मान हर के मान से बड़ा, तो हमारी अनुचित भिन्न है। लेकिन हमें निकालना है उचित भिन्न निकालना है। तो एक चीज़ समझिएगा, यहाँ पे हमारा आया चौदह सही आठ बटे सात, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, तो आठ बटे सात को हम कुछ लिख सकते हैं ना, देखें क्या लिख सकते हैं, आठ बटे सात को हम लिख सकते हैं एक सही प्लस एक बटे सात लिख सकते हैं ना, सात एक नम सात और यहाँ पे गुणा कर देंगे तो आठ बटे सात आ जाएगा। आया कि नहीं आएगा ना, बिल्कुल आ जाएगा। कि अब, अब यहाँ पे जब हम इसको ये लिख सकते हैं तो एक बटे सात हमारी कौन सी भिन्न कहलाती है, एक बटे सात हमारी उचित भिन्न कहलाती है। क्यों, हमारा इसमें अंश छोटा है, हर हमारा बड़ा है, तो हमें चेंज करके लिखना था, हमें उचित भिन्न में बताना था। तो हमने यहाँ पे इसको जब सॉल्व हमारा जब आंसर आया था ये, अब इसको हमने उचित भिन्न में कन्वर्ट करेंगे तो चौदह प्लस वन प्लस और कितना एक बटे सात ऐसे सॉल्व किया। अब चौदह प्लस एक जोड़ लेते हैं, पंद्रह प्लस एक बटे सात, ठीक, तो पंद्रह सही एक बटे सात हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से करना था, ठीक। चलिए आगे होगा, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए वीडियो लंबा होगा लेकिन आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। अब राइट आंसर अगर हम डायरेक्ट आपको आंसर ही बता दें तो कोई फ़ायदा होगा, आप तो हम सीधा आंसर ही की आपको भेज दें तो आप आंसर देख लें, कोई फ़ायदा नहीं होगा ना। इसलिए हम समझाने का फिर वीडियो बनाने कोई मतलब ही नहीं रहेगा, हम डायरेक्ट आपको आंसर ही बता दें। चलिए यहाँ पे हमने देखो छः बजकर चौबीस मिनट पर दोनों सुइयों के बीच में कोण कितना पूछा गया, छः बजकर चौबीस। अब देख यहाँ पे हमने फिगर बनाया, थोड़ा सा रुकिए, यहाँ पे डार्क हो गया। छः बजे ये हमारी घड़ी हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा छः, ये यहाँ पर हमारा छः बजा होगा और हमारी मिनट की सुई यहाँ पर होगी, ठीक है। छः बजकर चौबीस, ये हमारा चार होगा, यहाँ पर हमारा छः होगा, तो छः बजकर चौबीस मिनट ऐसा कुछ होगा। तो यहाँ पर हमने देखा कि मिनट वाली सुई जो है घंटे वाली सुई से पीछे है, तो हमारा चिन्ह क्या आएगा, माइनस का आएगा। ये चीज़ या, याद रख लीजिएगा कि मिनट वाली सुई जब घंटे वाली सुई से पीछे होगी तो हमारा जो मान आएगा माइनस में आएगा। अब यहाँ पे हम फार्मूला क्या लगाते हैं, छः बजकर चौबीस मिनट है। अब यहाँ पे हमने क्या बताया, वन रेशियो फोर बन रहा, वन रेशियो फोर का हमने क्या बताया कि हम मिनट में दो का गुणा कर देते हैं और फार्मूले में माइनस लगाते हैं, क्योंकि वन रेशियो फोर जिसमें भी बनेगा तो उसमें भी हम उसमें ये याद रखिएगा मिनट वाली सुई हमेशा पीछे रहेगी। जब भी हमारा वन रेशियो फोर बनेगा तब हमेशा मिनट वाली सुई घंटे की सुई से पीछे होगी, तो इसलिए यहाँ पे माइनस फार्मूले में लगाते हैं। तो हमारा चौबीस है, मिनट कितना हमारा चौबीस दिया, दो का गुणा कर दिया, माइनस अड़तालीस आंसर आ गया। तो ऐसे लगाना था, ठीक, यहाँ पे माइनस अड़तालीस आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैनेडियम का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है। तो वैनेडियम का मेल्टिंग पॉइंट हमारा सत्रह सौ बीस होता है, ठीक है। ये हमारा टेक्निकल क्वेश्चन था। धारा घनत्व राशि है, यहाँ पे धारा घनत्व पूछा गया था, तो धारा घनत्व जो राशि होती है हमारी सदिश राशि होती है। अगर केवल यहाँ पे धारा पूछा या विद्युत धारा पूछा जाता तो हमारी अदिश राशि होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे थ्री थ्री तीन सही एक बट्टे तीन, इसको कैसे सॉल्व करना। देखिए जैसे ऊपर वाला क्वेश्चन सॉल्व किया था ना उसी प्रकार इसको करना, कैसे करना है। देखिए सवाल तो आपको आ ही गया होगा, लेकिन थोड़ा सा ऊपर हम बताएंगे, सॉल्व नहीं करेंगे नहीं फिर समय ज़्यादा लग जाएगा ना। इसको हम क्या लिख सकते हैं, हमने बताया था ना तीन सही एक बट्टे तीन को क्या लिख सकते हैं, तीन प्लस एक बट्टे तीन ऐसे लिख सकते हैं ना, इस ये लिख सकते हैं। तो ऐसे इसी प्रकार से सभी को क्या कर लेना, तोड़ लेना है। तो थ्री ऐसे लिखना, three plus one upon three देखिए आ जाएगा ना, हमें लगता है आ जाएगा, ठीक है। जैसे हमने ऊपर वाला बताया था ना, कैसे लिखेंगे, three plus one upon three और फिर प्लस चार प्लस वन अपान टू, फिर प्लस वन प्लस, सबको अलग अलग कर लेना है, ठीक है। वो उनको फिर आपस में जोड़ लेना है और फिर हल कर लेना है। तो हमारा राइट आंसर आपका इसमें आ जाएगा ग्यारह सही सात बटे बारह, ठीक है। सॉल्व करना ग्यारह सही सात बटे बारह आ जाएगा। नहीं आएगा तो हमें बताइएगा, हम आपको सॉल्व करके भेज देंगे। किस धातु का गलनांक सबसे कम होता है, तो हमारा टिन का गलनांक हमारा सबसे कम होता है। आपको पता है ना टिन का गलनांक कितना होता है, लगभग दो सौ तीस होता है ना। जिंक का कितना होता है, चार सौ बीस होता है। लेड का कितना होता है, तीन सौ सत्ताईस होता है, ठीक है। ऐसे ऐसे याद करते हैं सब, ठीक है। यहाँ पे चलिए, कॉपर का तो आपको पता ही है। न्यूट्रॉन का आवेश होता है, न्यूट्रॉन जो होता है इसका जो आवेश होता है वो हमारा उदासीन होता है या फिर शून्य बोल सकते हैं। अगर यहाँ पे आपका पूछा जाए उसमें इलेक्ट्रॉन का, तो वन पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस उन्नीस, ये किसका होता है, इलेक्ट्रॉन का आवेश होता है, माइनस में होता है। अगर प्रोटॉन का पूछता तो प्लस में वन पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस उन्नीस, ये क्या होता है, प्रोटॉन का आवेश होता है, ठीक है, प्लस में। यहाँ पे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसका मेल्टिंग पॉइंट अधिक है, तो सबसे अधिक मेल्टिंग पॉइंट यहाँ पे हमारा जिंक का है। जिंक का मेल्टिंग पॉइंट हमारा कितना होता है, जिंक हमारा चार सौ बीस होता है। देखिए ठीक है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखते हैं, जिंक और टिन का दो सौ तीस होता है, कैडमियम का दो सौ सत्ताईस होता है, ठीक है। कैडमियम का कितना होता है, दो सौ सत्ताईस, लेड का तीन सौ सत्ताईस। तो सबसे ज़्यादा हमारा कौन सा निकल गया है, सबसे ज़्यादा हमारा चार सौ बीस निकल गया है, दो सौ सत्ताईस हमारा कैडमियम का, दो सौ तीस हमारा टिन का। तो इस प्रकार से हमारा, और यहाँ पे देखिए जो कैडमियम का होगा इससे थोड़ा टिन से ज़्यादा होगा, है ना, क्योंकि टिन का मेल्टिंग पॉइंट हमारा सबसे कम होता है, तो शायद टिन का हमारा दो सौ सत्ताईस होता होगा और कैडमियम का हमारा दो सौ सत्ताईस, इस प्रकार से कुछ होगा, दो सौ तीस होगा कैडमियम का। फिर से देख लीजिए, कैडमियम का हमारा होगा, कैडमियम का हमारा होगा दो सौ तीस और टिन का होगा दो सौ सत्ताईस या दो सौ बीस के आसपास होगा, ठीक है, क्योंकि सबसे कम हमारा मेल्टिंग पॉइंट टिन का होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, स्टील में क्या मिलाने से स्टील में अधिक ताप सहन करने की ताकत बढ़ जाती है। तो स्टील में हम क्या मिलाएंगे तो उसकी ताप सहने की क्षमता बढ़ जाएगी। तो हम हम सिलिकॉन जब स्टील में मिलाते हैं तो उसमें टेम्परेचर सहने की ताकत बढ़ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, सिलिकॉन आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे चालकत्व का सूत्र यहाँ पे आपको बताना था। तो देखिए चालकत्व का सूत्र, चालकत्व को हम जी से डिनोट करते हैं और यहाँ पे जी बराबर, रुकिए one second one second friends, हाँ चालकत्व का तो जी बराबर होता है वन अपान are होता है। क्या होता है फ्रेंड्स, वन अपान are होता है। ये हमारा जी का होता है, चालकत्व होता है, ये हमारा, और आर क्या होता है यहाँ पे, आर हमारा प्रतिरोध होता है, प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है। अगर यहाँ से पूछा जाए प्रतिरोधकता, जैसे हमने यहाँ पे पूछा था, किसका पूछा था फार्मूला, चालकत्व का पूछा था। अगर आपसे चालकत्व हमने बताया वन अपान are होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि बताइए किसका अगर आपसे पूछा जाए चालकत्व तो हमने बता दिया, अगर आपसे पूछ लिया जाए एक क्वेश्चन और आता है विद्युत चालकता। विद्युत चालकता अगर आपसे पूछा जाए जिसे हम सिग्मा से डिनोट करते हैं, तो विद्युत चालकता का फार्मूला होता है वन अपान रो। रो क्या होता है फ्रेंड, देखिए रो को हम ऐसे डिनोट करते हैं, एक, एक सेकंड चला गया फिर से। तो सिग्मा बराबर विद्युत चालकता, विद्युत चालकता सिग्मा बराबर वन अपान रो, रो को इस प्रकार से ऐसे कुछ करके लिख सक लिखते हैं ना, और रो क्या होता है इसमें प्रतिरोधकता होता है, ये याद रखना। इस प्रकार के क्वेश्चन आपके बोरिंग टेक्नीशियन में आएंगे बिल्कुल, ठीक है। तो विद्युत चालकता को हम सिग्मा से डिनोट करते हैं, सिग्मा बराबर होता है वन अपान रो, रो क्या होता है प्रतिरोधकता होता है, तो विद्युत चालकता बराबर वन अपान प्रतिरोधकता, ठीक, ऐसे याद कर लेना है। अब यहाँ पे चालकत्व पूछा गया था, चालकत्व का फार्मूला होता है वन अपान are, मतलब कि प्रतिरोध, या इसको ऐसे लिख सकते हैं जी व्युत्क्रमानुपाती आर, ये हमारा क्या हो गया चालकत्व हो गया। अगर आपसे पूछा जाए, फिर से आपको रिवीजन करा दें, अगर आपसे विद्युत चालकता पूछा जाए तो सिग्मा प्रोपोर्शनल वन अपान व्युत्क्रमानुपाती होता है, ठीक है। तो इसमें वन अपान रो, रो क्या होता है प्रतिरोधकता होता है, सिग्मा क्या होता है ये आपका विद्युत चालकता होता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, यदि किसी राड की लंबाई बढ़ाई जाए तो प्रतिरोध क्या होगा। अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं, कोई रा, कोई राड है हमारी, ठीक है, ये हमारी मान लो राड है, ठीक। अगर हम इसकी लंबाई को बढ़ाएंगे, ठीक है, इसकी अगर लंबाई बढ़ाएंगे तो क्या इसकी मोटाई कम होगी ना, इसकी मोटाई इतनी हो जाएगी, ठीक है। ये हमारी जब इस किसी भी राड की लंबाई बढ़ाएंगे तो क्या होगा, उसका डायमीटर कम होगा और लंबाई उसकी बढ़ जाएगी। अब यहाँ पे पूछा गया था प्रतिरोध का मान। अब देखिए प्रतिरोध क्या है, एक, एक प्रकार की रुकावट होती है, एक प्रकार का ब्रेकर होता है। अब यहाँ पे मान लो पानी का, इसमें जो हमारा पानी का प्रेशर जा रहा था बड़े आराम से जा रहा था, मतलब ठीक है जा रहा था, लेकिन जब हमने इसका डाया जब कम हो गया तो प्रेशर क्या हो गया, रुक रुक के जा रहा है। मतलब कि जब इसमें क्या हो जाएगा, प्रतिरोध ज़्यादा रुका, प्रतिरोध का मतलब हमने बताया रुकावट, मतलब इसमें क्या होगा कि जब पानी का फ्लो होगा, ये समझाने के लिए, जब पानी का फ्लो होगा इसमें हमारा ज़्यादा रुकावट हो गया, कुछ पानी जाएगा अंदर कुछ नहीं जाएगा, मतलब यहाँ पे क्या होगा रुकावट ज़्यादा होगी। इसमें पानी क्या होगा आसानी से जाएगा, आसानी से जाने का मतलब कि प्रतिरोध आसानी से जाएगा, तो मतलब प्रतिरोध इसमें हमारा कम लगेगा। इसमें क्या होगा, इसमें हमारा देखिए कलर चेंज कर, इसमें प्रतिरोध हमारा क्या जाएगा ज़्यादा जाएगा। क्यों? क्योंकि इसमें रुकावट हमारी पड़ रही, तो रुकावट का मतलब ये है कि पानी का प्रेशर हमारा कुछ अंदर जा रहा कुछ नहीं जा रहा, तो यहाँ पर प्रतिरोध हमारा बढ़ेगा। तो जहाँ पर भी रुकने में रुकना हमें ज़्यादा हमें रुक रुकना पड़ रहा हो तो वहाँ पर हमारा क्या होगा, वहाँ पर प्रतिरोध हमारा बढ़ता है। प्रतिरोध का मतलब अगर आपने रुकना समझ लिया तो फिर आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। एक वर्ष में महीनों में कितने दिन होते, तीस दिन। एक वर्ष के महीनों में तीस दिन होते हैं, तो ऐसे कितने महीने होते हैं जिसमें तीस दिन आते हैं, तो हमारे ऐसे चार महीने होते हैं जिसमें हमारे तीस दिन आते हैं। यदि किसी राड का क्षेत्रफल घटेगा तो प्रतिरोध में क्या परिवर्तन होगा। देखिए इसको कैसे सॉल्व करेंगे।
देखिए ये हमारा रॉड है, ठीक है, ये हम क्रॉस सेक्शन जानते हैं ना, क्षेत्रफल क्या होता है, क्रॉस सेक्शन, ये हमारा क्रॉस सेक्शन है, ठीक है। इसका रेडियस ही हमारा क्या है, किसी को भी बीच से काट के हम उसका क्रॉस सेक्शनल देखते हैं। अब इसमें पूछा गया किसी रॉड का क्षेत्रफल घटेगा। अब क्षेत्रफल घटेगा मतलब क्या है, क्रॉस सेक्शनल उसका घटेगा, क्रॉस सेक्शनल घटेगा मतलब उसका क्या है, डाया घटेगा, है ना, डाया घटेगा। अब यहाँ पर पूछा गया घटेगा तो मतलब वही स्थिति आ गई कि हमारा इसमें प्रेशर पानी का क्या था, आराम से जा रहा था, रुक नहीं रुक नहीं रहा था, मतलब प्रतिरोध क्या है, आराम से जा रहा था, प्रतिरोध को प्रेशर की जरूरत नहीं पड़ी, प्रतिरोध आराम से जा रहा। इसमें प्रतिरोध क्योंकि डाया इसमें हमारा कम हो गया, क्षेत्रफल हमारा कम हो गया, तो इसमें ज़्यादा फोर्स लग रहा है, तो प्रतिरोध क्या है इसमें हमारा बढ़ेगा। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, बढ़ेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, यदि किसी राड की लंबाई कम की जाए, देखो राड की लंबाई हमने जब पहले बड़ी या हमारी बड़ी थी तो हमारा डाया कम था, अगर हमने राड को छोटा किया तो डाया हमारा बड़ा हो गया। अब जब बड़ा हो गया तो पानी आराम से जाएगा, मतलब प्रतिरोध बिना रुके हुए जाएगा आराम से, बिल्कुल प्रेशर नहीं पड़ेगा उसमें, मतलब कि यहाँ पे प्रतिरोध कम होगा, ठीक है। ये समझने का, जब प्रतिरोध क्या होता है कि जब किसी कोई धारा होती है ना, धारा जब बह रही होती है तो जब धारा में रुकावट ज़्यादा आ जाती है तो वह प्रतिरोध के क्या करता है, प्रतिरोध का काम ये है क्या क्या कर देता है कि धारा को क्या करता है, रोकता है। ये होता है प्रतिरोध का काम। धारा जो धारा बह रही है उसमें रुकावट पैदा करना क्या होता है हमारा, वो प्रतिरोध कहलाता है। जैसा कि फिलामेंट होता है ना, तो उसमें हमारा क्वेश्चन पूछा जाता है कि उसमें हमारा प्रतिरोध कम होना चाहिए कि ज़्यादा होना चाहिए। तो ये सारे क्वेश्चन जब आगे आएंगे तो डिस्कस करेंगे। तो समझना है कि प्रतिरोध एक प्रकार का रुकावट है और इसमें हमारा यहाँ पे जो कम लंबाई हमारी कम कर दी गई तो डाया हमारा अधिक होगा। जब डाया अधिक होगा तो प्रतिरोध प्रतिरोध जो है आराम से गमन करेगा, मतलब कि क्या होगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, तो हमारा घटेगा, ठीक है। प्रतिरोध हमारा बढ़ेगा तभी जब उसमें प्रतिरोध ज़्यादा ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, आराम से जा नहीं पाएगा। कहने का मतलब जब रुकावट ज़्यादा पैदा होती है तो उसमें प्रतिरोध हमारा बढ़ बढ़ता है, जब रुकावट कम होती है उसको जाने में तो हमारा प्रतिरोध कम होता है। एक ठीक है, यहाँ पे समझ में अब आ गया होगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, किरचॉफ का प्रथम नियम किस पर आधारित है। देखिए किरचॉफ का प्रथम नियम हमारा आवेश संरक्षण पर आधारित है। किरचॉफ को क्या बोलते हैं, के, इसको डिनोट करते हैं के सी एल। के क्या होता है, किरचॉफ होता है। सी क्या होता है, कुलाम होता है या आवेश आवेश बोल सकते हैं। एल क्या होता है, नियम, ठीक। तो इसको के सी एल भी बोलते हैं किरचॉफ के प्रथम नियम को। तो अब यहाँ पे अगर ये पूछा जाता है कि किरचॉफ के द्वितीय नियम किस पे आधारित है, ऊर्जा संरक्षण पे हमारा किरचॉफ का द्वितीय नियम आधारित होता है। किरचॉफ का प्रथम नियम क्या होता है, किरचॉफ का प्रथम नियम होता है सिग्मा आई बराबर जीरो। सिग्मा आई आई बराबर जीरो का मतलब ये होता है कोई पॉइंट है और इधर से इधर ऐसे ऐसे है, तो इनके जो ऐसे मतलब इस पॉइंट पे धारा जा रही है, एक पॉइंट है, इस पॉइंट पे धारा एक, एकत्रित हो रही है, I one है, ये आई टू है, तो इधर से आई धारा जा रही है। मतलब कि कहने का मतलब है जो किसी भी पॉइंट पर किसी भी पॉइंट पर धारा उन आने का और जाने का उनका योग क्या होता है, जीरो होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम इनका ये फार्मूला लगाएंगे I one plus I two, जो धारा जा रही है बाहर की तरफ जा रही है, बाहर की तरफ जा रही है, तो उसको माइनस में डिनोट करेंगे, minus I three minus I four. आपको समझ में आया होगा अगर आपने वीडियो देखा होगा, है ना, जो भी क्लास बोरिंग टेक्निक से ज्वाइन किए उनको आ, आ रहा होगा समझ में। तो सिग्मा आई बराबर क्या होता है, जीरो। क्यों होता है, क्योंकि हमारा सभी धारा जो धारा एक किसी पॉइंट पर आ रही हैं, जो ये पॉइंट पर धारा आ रही है, ठीक है, इस पॉइंट पर आ रही, और जो धारा जा रही है, तो एक किसी पॉइंट पर धारा जो आ रही उसका प्लस जो धारा जा रही उसका, दोनों का योग क्या होता है, जीरो होता है, ठीक। अब आपको समझ में आ गया हो। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस निम्न में से किस पर तेजाब का असर नहीं होता। तो हमारा जो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा निकिल पर हमारा तेजाब का असर नहीं पड़ता। निकिल का मेल्टिंग पॉइंट चौदह सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ठीक, यहाँ आपको याद होगा। हमारी आकाशगंगा की आकृति कैसी है, तो हमारी आकाशगंगा की आकृति स्पाइरल होती है, ठीक, राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। स्टील में नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, स्टील में क्या मिलाने से हार्डनेस बढ़ती है और उसके ठंडा होने की दर घटती है। यहाँ पे पूछा गया था स्टील में हम ऐसा क्या मिलाएं कि उसमें हार्डनेस बढ़े और ठंडा होने की दर घटती। तो मैंगनीज मिलाने से क्या होती है, हार्डनेस बढ़ती है और ठंडा होने की दर घटती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा कैसी राशि है। विद्युत धारा हमारी सदिश रा, सॉरी अदिश राशि है। अगर धारा घनत्व आपसे पूछा जाए तो धारा घनत्व हमारी सदिश राशि होती है। धारा घनत्व का आपको फार्मूला पता होगा फ्रेंड्स, क्या होता है, जे बराबर होता है आई अपान ए। धारा घनत्व को हम किससे डिनोट करते हैं, जे से डिनोट करते हैं, और धारा घनत्व बराबर जे बराबर आई अपान ए। जे जहाँ पर भी कोई क्वेश्चन है ना उसको आप आपस में रिलेट किया करो, किसका मतलब क्या होता है, जे जे क्या होता है हमारा धारा घनत्व होता है। धारा घनत्व कैसी राशि, सदिश राशि है। आई क्या है हमारा, इसमें धारा होती है। ए क्या है हमारा प्रतिरोध है, ठीक है, ए क्या हमारा प्रतिरोध है। तो हमारा धारा का मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। और ए क्या है हमारा, इसमें ए सॉरी हमने आपको प्रतिरोध बताया, ए क्या होता है इसमें क्षेत्रफल होता है, ठीक है, ए क्या होता है हमारा क्षेत्रफल, और क्षेत्रफल का जो हमारा मात्रक होता है वो मीटर स्क्वायर मीटर स्क्वायर होता है, ठीक है। तो कहने का मतलब जो हमारा धारा घनत्व का मात्रक होता है, आई का मतलब एम्पियर और ए का मतलब क्षेत्रफल और क्षेत्रफल का मतलब मीटर स्क्वायर इसका मात्रक। तो हमारा मात्रक धारा घनत्व को हो, जा, हो जाता है एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर। क्या होता है, एम्पियर प्रति मीटर स्क्वायर धारा घनत्व का मात्रक होता है। जे बराबर क्या होता है, आई बर आई अपान ए। ए क्या होता है हमारा, ए ए हमारा क्षेत्रफल होता है, आई हमारा धारा होता है, धारा का मात्रक एम्पियर और ए का मात्रक क्षेत्रफल, तो ए यहाँ पे मीटर स्क्वायर आ गया होगा समझ में। धारा घनत्व कैसी राशि, सदिश राशि। देखिए यहाँ से क्वेश्चन आते हैं इसलिए यहाँ पे डिटेल में इसको बता, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है लैंप के फिलाम लैंप के फिलामेंट बनाए जाते हैं। बहुत पुराना क्वेश्चन लेकिन एग्जाम में आ जाता है। तो लैंप के जो फिलामेंट है वो हमारे टंगस्टन के बनाए जाते हैं, तो राइट आंसर डी ऑप्शन हो जाएगा। पवित्र में कौन सी धन है? तो पोधन इत्र होती है हमारी, तो पौधन इत्र इत्र होती है हमारी अयादि संधि होती है, ठीक है। तो राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा। वायु की सापेक्ष आर्द्रता, देखिए यहाँ से भी एक क्वेश्चन आता है, तो इनको किस प्रकार से याद करना, इनसे भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो वायु की सापेक्ष आर्द्रता का मापन एवं रिकॉर्ड करने का उपकरण क्या है? तो यहाँ पे आर्द्रता मापना था हाइग्रोमीटर। अच्छा, यहाँ पे अब आपको कंफ्यूजन होती होगी हाइग्रो हाइड्रो में, इसकी ट्रिक हम बता देते हैं, ठीक। अगर आपसे पूछा जाए कि घनत्व घनत्व को किससे मापते हैं, घनत्व को मतलब डेंसिटी, घनत्व को किससे मापते हैं? अच्छा, घनत्व को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डेंसिटी बोलते हैं। इसमें क्या वर्ड आता है हमारा? डी आता है। तो हाइग्रो और हाइग्रो और हाइड्रो में देखना कि आपका डी किस में आता है, डा किस में आता है, हमारा हाइड्रो में आता है। तो यहाँ से याद कर ले सकते हैं कि हाइड्रोमीटर क्या कहाँ से हम रिलेट करेंगे कि हाइड्रोमीटर किसको मापता है? घनत्व को मापता है। कैसे? घनत्व की स्पेलिंग क्या होती है? डेंसिटी। डेंसिटी में हमारा डी आता है, डी किस में आता है? हाइग्रोमीटर, हाइड्रोमीटर में आता है। तो हाइड्रोमीटर कहाँ होगा? घनत्व को मापता है। यहाँ से डी से हम जान लेते हैं, डी से क्या होता है? डेंसिटी। अब यहाँ पे हाइग्रोमीटर पूछा गया, अगर हमने हाइड्रो याद कर लिया तो हाइग्रो याद रहेगा। हाइग्रो से हमारा वायु की सापेक्ष आर्द्रता को मापते हैं। लैक्टोमीटर क्या होता है? लैक्टोमीटर से किसी भी दूध की शुद्धता का पता करते हैं। कोई दूध है उसके हमें शुद्धता और अशुद्धता का हम पहचान करते हैं। और ये शुद्धता अशुद्धता किसके आधार पर करते हैं? हम घनत्व के आधार पर करते हैं। जो दूध का हमारा घनत्व है उसके आधार पर हम उसकी शुद्धता और अशुद्धता की पहचान करते हैं। लेकिन किससे हम चेक करते हैं? ये हम लैक्टोमीटर से पता करते हैं कि हमारा दूध अशुद्ध है कि अशुद्ध है। बैरोमीटर से हम क्या चेक करते हैं? वायु प्रेशर, मतलब कि वायु दाब हम किससे मापते हैं? हम बैरोमीटर से मापते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन और आ जाता है अमीटर, चलिए आगे आएगा तो वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। किस स्टील में zero point one five percent से कम कार्बन की मात्रा पाई जाती है? तो डेड माइल्ड स्टील में zero point one five percent से कम कार्बन की मात्रा होती है, ठीक है। वीडियो को अंत तक देखिएगा, अभी बहुत क्वेश्चन बाकी है, लेकिन बहुत कुछ आपको सीखने को भी मिलेगा, है ना। चार माइक्रोकूलाम आवेश आठ मिनट तक किसी धातु के तार में स्थिर अवस्था में तो तो विद्युत धारा का मान ज्ञात कीजिए। देखिए बहुत सा सरल क्वेश्चन है। यहाँ पे देखिए कभी भी यहाँ पे स्थिर अवस्था बोल दिया जाए, यहाँ पे क्या बोला कि चार माइक्रोकूलाम आवेश आठ मिनट तक किसी धातु के तार में स्थिर अवस्था में रहता है। जो हमारा आवेश है वो क्या है? स्थिर अवस्था में है, ठीक है। तो जब भी हमारा कोई हमारा जो धातु है इसमें अगर हमारा आवेश स्थिर अवस्था में तो उसमें धारा हमारी बहेगी नहीं, ठीक है। जब भी हमारा आवेश अगर स्थिर अवस्था में है तो उस समय हमारी क्या होती है, धारा का मान जीरो हो जाता है। तो जब धारा का मान जीरो हो जाएगा तो हमारा राइट आंसर जीरो आ जाएगा, है ना। और आपको पता है वी बराबर I R होता है, यहाँ से भी हम निकाल भी सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पे किसका विद्युत धारा का मान निकालना था, तो विद्युत धारा मतलब आई का मान निकालना था, तो आई हमारा ही जीरो हो गया, तो बाकी हमारा राइट आंसर यहाँ पे जीरो हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जाए ई एम एफ क्या होता है। देखिए ई एम एफ हमने आपको बता विद्युत वाहक बल होता है, विद्युत वाहक बल क्या बोलते हैं, ई एम एफ बोलते हैं। और इसका फार्मूला होता है V B minus V. Sir ने आपको बताया था इस प्रकार से, फिर आपको ये बैटरी लगा के बताया था कि ये हमारा माइनस है, ये प्लस है, यहाँ पे हमारा कोई एक, एक बल्ब लगा हुआ है, ऐसे करके बताया था ना सर ने आपको, याद कीजिए ये हमारा माइनस है। ठीक है, तो जब यहाँ से धारा प्रवाहित होती है, यहाँ से धारा जा रही होती है, यहाँ पे कुछ हाई धारा ज़्यादा होगी। ठीक है, कलर चेंज कर लेते हैं, यहाँ पे धारा का मान कुछ ज़्यादा होगा, यहाँ पे धारा, लेकिन जब यहाँ पे बल्ब जल जाएगा तो कुछ एनर्जी कम हो जाएगी, कुछ धारा कम हो जाएगी, फिर यहाँ पे धारा आएगी, यहाँ पे धारा आएगी, कुछ कम होगी। तो इस धारा को फिर से वहाँ पे आगे भेजने के लिए यहाँ पे एक बैटरी लगी होती है, तो उस धारा को जब हम और और मात्रा में अधिक मतलब क्या होता है, मान उसको बढ़ा देते हैं, तो इसका जब मान बढ़ जाता है तो ऊपर हमारा वी बी होता है, और डिनोट करने कुछ भी डिनोट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे उसका फार्मूला निकल के आता है, अंतर होता है, मतलब जो वोल्टेज का अंतर है वो हमारा निकल के आता है, प्लस है ये माइनस है, इस प्रकार से आपको याद कर लेना। देखिए आपको समझ में आ गया होगा थोड़ा बहुत जो सर ने बताया था, जो हमने हमारे द्वारा बताया गया कि यहाँ पे जब धारा का मान यहाँ पे चला जाएगा तो यहाँ कुछ फिर से मान बड़ा हो जाएगा, यहाँ पे छोटा हो जाएगा। अब जब बड़े से छोटा तो अंतर निकालेंगे, जब भी हम अंतर निकालेंगे धारा का तो बड़े से छोटे निकालेंगे। यहाँ पे धारा का मान सबसे अधिक होगा, यहाँ पे धारा का मान कम होगा। सबसे अधिक क्यों होगा, क्योंकि यहाँ पे एक बैटरी लगी हुई है, जो हमारी धारा यहाँ से जो हमारी धारा आई थी उसको यहाँ पे पहुँचा दिया। ठीक, तो यहाँ पे धारा हमारी कम हो गई, यहाँ पे वोल्टेज ये वोल्टेज या धारा हमारा यहाँ पे अधिक हो गया। तो अधिक कैसे निकालेंगे, वी बी जो हमारा बड़ा मान है जो छोटा मान, तो V B minus V तो ही निकालेंगे, है ना, बड़ा बड़े से छोटा ही तो निकालें। तो ई एम एफ क्या होता है, वी बी माइनस we होता है, ये हमारा ई एम एफ होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। अच्छा, ई एम एफ का यहाँ पे फुल फॉर्म पूछ लेता है, ई एम एफ का फुल फॉर्म क्या होता है, तो ई एम एफ का फुल फॉर्म याद कर लीजिएगा। ई का होता है इलेक्ट्रो, एम का मतलब होता है मोटिव, एफ का मतलब फोर्स, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है फुल फॉर्म ई एम एफ का। ठीक है, याद रखिएगा। और इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, हिंदी में इसको बोलते हैं विद्युत वाहक बल। ठीक, दो तीन क्वेश्चन क्लियर हो। एक और क्वेश्चन, विद्युत वाहक बल का मात्रक क्या होता है, वोल्ट होता है। क्यों होता है, क्योंकि V B minus we हमने बताया, V B minus V, V B minus V को हम हिंदी में क्या बोल सकते हैं, वोल्टेज का अधिकतम अंतर। वोल्टेज का अधिकतम अंतर क्या कहलाता है, ई एम एफ कहलाता है, ई एम एफ या विद्युत वाहक बल कहलाता है। अब यह वी क्या है, विभवांतर है, विभवांतर का मात्रक ही वोल्ट होता है, इसीलिए हमारा ई एम एफ का मात्रक या विद्युत वाहक बल का मात्रक वोल्ट होता है। तो ई एम एफ को हमने क्या क्या जाना, ई एम एफ हमारा विद्युत वाहक बल होता है, इसका मात्रक वोल्ट होता है। ई एम एफ को ही इंग्लिश में अगर इसका हम करेंगे क्या होगा फुल फॉर्म, तो electromotive force, electromotive force E M F का फुल फॉर्म होगा। तो यहाँ से ये सारे क्वेश्चन पूछा पूछे जा सकते हैं। और ई एम एफ को क्या कहते हैं, वोल्टेज का अधिकतम अंतर, या कैलकुलेशन में हम समझेंगे V B minus V A होता है वोल्टेज का अधिकतम अंतर, इसको बोल सकते हैं हिंदी में, और कैलकुलेशन में V B minus V A बोलेंगे। ये हमारा क्या होता है, ई एम एफ।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। महिष में कौन सी संधि यहाँ पे पूछा गया है। तो महिष का संधि विच्छेद हम करके जब देख लेते हैं तो महिष का संधि विच्छेद हमारा होता है महिष का मही धन ईश होता है। क्या फ्रेंड्स होता है, मही धन ईश होता है हमारा इसका संधि विच्छेद। तो यहाँ पे इससे हम समझ लेते हैं जब, और ये एक और ट्रिक बताते हैं, जब भी कभी बड़ी ई लगाओ ना, बड़ी ई छोटी ई लगाओ एक छोटा सा, तो वहाँ पे राइट आंसर अधिकतर हमारा क्या हो जाता है, हमारा वहाँ पे दीर्घ संधि हो जाता है। ठीक है, क्या हो जाता है, दीर्घ। तो महिष का हमने संधि विच्छेद करके बताया मही धन ईश होता है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको मैम ने बताया भी था, जो हमने वीडियो अपलोड किया था उसमें आपको बताया था कि जब एक ही परिवार जब एक ही परिवार के दो लोग उन्हीं में से बड़ा बन जाता है, मतलब क्या है, मही धन ईश में क्या है, मही धन में इसमें भी ई है, बड़ी ई है, इसमें भी बड़ी ई है, तो मतलब इसी में से दोनों आपस में परिवार मिलकर क्या हो जाते हैं, बड़ा बन जाता है, तो हमारी दीर्घ दीर्घ कहलाती है। वृद्धि में क्या कहलाता है, आ प्लस आ, मतलब कि दो परिवार दो परिवार बड़ा बड़ा दो परिवार आपस में मिलकर उन्हीं में से कोई बड़ा परिवार बन जाता है, तो ये हमारी जो होती है वृद्धि संधि होती है। दीर्घ संधि में क्या होता है, आ प्लस आ, अपने ही परिवार से मिलकर बड़ा बन जाता है, तो वो हमारा क्या हो जाता है, ये हमारी दीर्घ संधि की पहचान, ये हमारी वृद्धि संधि की पहचान है। और गुण संधि एक आती है, तो गुण संधि में क्या होता है, आ प्लस ई, एक एग्जाम्पल दे रहे हैं कि आ प्लस ई मतलब अलग अलग दो परिवार मिलकर अलग अलग दो परिवार मिलकर कोई तीसरा नया परिवार बन जाता है, तो गुण संधि कहलाती है। ठीक है, इस प्रकार से यहाँ पे इसको पढ़ते हैं। अभी यहाँ पे जो हमने आ प्लस ई लिखा था, ये एक एग्जाम्पल था कि आ प्लस ई बराबर बड़ा, ये नहीं होता है, लेकिन एक हमने ये बताया एग्जाम्पल कि हमारा वृद्धि संधि क्या होता है कि कोई भी दो परिवार उनमें से कोई जब बड़ा बन जाता है तो उसको हम वहाँ से हम पहचान लेते हैं कि हमारी ये वृद्धि संधि है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उचित भिन्न पहचानो। उचित भिन्न कैसे पहचानते हैं, हमने बताया कि अंश का मान अगर हर से छोटा है तो हमारी उचित भिन्न है। अगर दो बटे सात लिखा है और यहाँ पे पाँच बटे तीन लिखा है तो इनमें कौन सी उचित भिन्न है, उचित भिन्न हमारी दो है, दो बटे सात है। पाँच बटे तीन क्या अनुचित भिन्न है, हमारा इसमें अंश का मान बड़ा है हर से।
तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा छः बटे सात। इसमें हमारा जो अंश का मान है क्या है फ्रेंड्स, इसमें हमारा अंश का मान क्या है, छोटा है। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। सेकंड वाली सुई एक से एक सेकंड में कितनी डिग्री का एंगल बनाती है? तो देखिए आपको पता होगा सेकंड वाली सुई जब एक पूरा चक्कर लगाएगी तो उसको क्या बोलते हैं, साठ सेकेंड बोलते हैं, या उसको बोल सकते हैं एक मिनट बोलते हैं। अब साठ सेकेंड में पूरा उसने एक चक्कर लगाया, तो एक चक्कर जब उसने लगा लिया मतलब तीन सौ साठ डिग्री उसने तय कर लिया, तो साठ सेकेंड बराबर तीन सौ साठ डिग्री, तो एक सेकेंड बराबर कितना आ जाएगा, छः छः रंग छत्तीस, जीरो से जीरो कट गया तो छः डिग्री आ गया। ऐसे तो साठ सेकंड में एक पूरा चक्कर लगा लेता तो साठ सेकंड बराबर तीन सौ साठ, एक से फिर एक सेकंड बराबर छः डिग्री, तो एक सेकंड वाली सुई जो है एक सेकंड में छः डिग्री का <coughs> कोण बनाती। ठीक, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, यदि एक एम्पियर धारा एक चालक में प्रवाहित होती है जिसका विद्युत विभवांतर दो वोल्ट है तो इसका प्रतिरोध आपको बताना। देखिए आपको फार्मूला पता है, ओम का नियम क्या होता है, ओम का नियम होता है V बराबर I R होता है। ठीक है, अब यहाँ से हम जब V बराबर I R यहाँ पे चलिए लिख लेते हैं, V बराबर I R. ठीक है, अब यहाँ पे पूछा गया है आपसे प्रतिरोध ज्ञात कीजिए, तो यहाँ से R का मान निकालते हैं। R बराबर क्या होता है, V upon I. R बराबर क्या होता है, V अपान आई होता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ पे जब R का मान V अपान आई, अब V का मान इसमें देखो देखो कुछ दिया होगा, V का मान हमारा दो दिया तो V का मान हमने दो रख दिया, I का मान कितना दिया है, एक दिया, I का मान एक रख दिया, तो दो अपान एक क्या हो गया, दो हो गया। तो हमारा प्रतिरोध क्या निकल के आया, प्रतिरोध हमारा दो निकल के आया। ठीक है, तो यहाँ पे यहाँ पे और V क्या होता है फ्रेंड्स, V हमारा विभवांतर होता है, जो हमने V बराबर क्या आपको बताया, रुकिए फ्रेंड्स, V बराबर I R हमने बताया, तो हमने आपको क्या बताया था, V बराबर I R बताया था ना। तो V हमारा क्या होता है, ये याद रखिएगा, V हमें पता होना चाहिए, विभवांतर होना चाहिए। R क्या होता है, प्रतिरोध होता है। तो अब R का मान हमने यहाँ से निकाला था तो V अपान आई आया, और ये V का मान होता है हमारा दो होता है, I का मान एक होता है। कहाँ यहाँ पे क्वेश्चन में दिया I का मान एक और इसमें क्या किसका मान, विद्युत विभवांतर का मान दो। ठीक, तो ये हमारे यहाँ से निकल के आया विद्युत विभवांतर ये, ठीक आ गया होगा। V upon I very simple था, V अपान आई क्या होता है हमारा, R बराबर V अपान आई होता है, V का मान हमारा दो दिया है, विद्युत विभवांतर I का मान एक। ठीक है, और सॉरी इसको ज़्यादा रिपीटेड कर दिया है थोड़ा सा है, सॉरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे, हाँ अगला क्वेश्चन जल्दी से देख लेते हैं। चलिए यहाँ पे पूछा गया आवेश का मात्रक है, तो आवेश का मात्रक कूलाम होता है, जूल का मात्रक क्या, कार्य का मात्रक जूल होता है, वाट हमारा शक्ति का मात्रक होता है, ओम हमारा प्रतिरोध का मात्रक होता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टील में क्या मिलाने से स्टील में जंग नहीं लगता और स्टील टफ व हार्ड होती है? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस प्रकार के एग्जाम में आ जाते हैं और फ्रेंड्स अक्सर ये फ्रेंड्स जो है इसका गलत कर देते हैं। तो देखिए इसका जो राइट आंसर हमारा होगा, स्टील में क्या मिलाने से स्टील में जंग नहीं लगता है, तो हमारा chromium right answer B option, ठीक है। तो क्रोमियम मिलाने से हमारा स्टील में जंग नहीं लगता है और स्टील टफ व हार्ड बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भिन्न भिन्न तारों के भिन्न भिन्न रंग में किसकी विविधता के कारण होते हैं? तो छत्तीस का हमारा राइट आंसर हो जाएगा तापमान। टेम्परेचर के कारण ही हमारे जो तार होते हैं विभिन्न रंगों में विविधता के कारण होते हैं, ठीक है। तो तापमान इसका राइट आंसर हो जाएगा। तीन बजकर चार मिनट के बीच कम मिनट की सुई की, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसका फार्मूला लगाएंगे, थीटा बराबर थीटा बराबर ग्यारह बटे दो एम माइनस तीस एच, ठीक है। अब यहाँ पे थीटा का मान कितना दिया है, देखो थीटा का मान इसमें चौबीस डिग्री दिया तो थीटा का मान चौबीस रख दिया। यहाँ पर ग्यारह बटे दो एम का मान कितना है, एम का मान हमारा मिनट है ना, तो इसमें मिनट का मान निकालना है, तो मिनट का निकालना है यहाँ पे माइनस <clears throat> तीस, फिर एच का मान कितना है, एच का मान तीन है। यहाँ पे चार क्यों नहीं लेते हैं, क्योंकि चार बजकर बीस मिनट तो होगा नहीं, है ना, तीन बजकर ही तो कुछ होगा, इसलिए यहाँ पर तीन लेते हैं, ठीक है, पहले वाला लेते हैं। तो यहाँ पे यहाँ से एम का मान निकाल लेंगे तो हमारा यहाँ पे आंसर आंसर आपका आ जाएगा तीन बजकर बारह मिनट यहाँ पे आएगा, ठीक है। तो अगर आपको सॉल्व करने में कोई भी दिक्कत हो तो बता दीजिएगा, हम बता देंगे। अगर यहाँ पे अगर पूछा जाए, यहाँ पे चार मिनट दिया होता, कहता कि तीन व चार बजे के बीच कम मिनट की सुई घंटे की सुई से चार मिनट पीछे होगी, तो यहाँ पे चार मिनट अगर दिया होता कि चार मिनट पीछे होगी तो उसको क्या कर लेते हैं, एंगल में चेंज कर लेते हैं। चार मिनट को हम क्या करेंगे एंगल में, तो एक मिनट में हमारा कितना होता है, छः डिग्री होता है ना, तो चार मिनट में कितना, चार गुणते छः, तो छः चौक चौबीस डिग्री, ऐसे कर लेते हैं। अगर यहाँ पे दिया होता कि तीन व चार बजे के बीच कम मिनट की सुई घंटे की सुई से चार चार मिनट पीछे होगी, तो यहाँ पे जब हम यहाँ पे जो हमने फार्मूला लगाया है ना, थीटा बराबर ग्यारह बटे दो एम माइनस तीस एच, तो आप क्या कर लेते हैं, यहाँ पे हो सकता है कि आप मिनट की जगह पे चार रख देते, नहीं ऐसा नहीं करना था। यहाँ पे आपको थीटा को क्या कर लेना था, क्योंकि एंगल तो निकालना नहीं, हमें तो समय निकालना है, मिनट निकालना। अगर मिनट की जगह पे आप चार रख दोगे तो गलत हो जाएगा ना। तो यहाँ पे जब भी इस टाइप से क्वेश्चन दिया हो पीछे आगे, तो यहाँ पर क्या करते हैं, जो हमारा मिन पीछे आगे दिया वो हमारा एंगल में होना चाहिए, ठीक है। तो एंगल में हम थीटा का मान तो इसमें नहीं दिया, तो थीटा कैसे निकालेंगे, चार मिनट दिया था तो एक मिनट में हमारा कितना होता है, छः डिग्री होता है, ठीक है। तो छः इसमें चार मिनट में हम छः का गुणा कर देंगे तो छः चौक चौबीस डिग्री यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे चौबीस यहाँ पे रख देते, चौबीस रख के निकालते। तो यहाँ पे ये गलती ना कर देना कि एम की जगह पे चार रख देना, ये नहीं करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको एम ही तो निकालना है, एम निकालना है कि आपने यहाँ पे देखा चार मिनट पीछे होगी, मतलब मिनट दिया है चार, तो हमने चार मिनट की जगह पे चार रख दिया और यहाँ पे थीटा हम निकाल दे रहे हैं, तो गलत हो जाएगा ना, क्योंकि थीटा तो नहीं निकाला, हमें समय निकालना है, मिनट निकालना है। तो इसलिए यहाँ पे जब भी मिनट आपसे पूछा जाए, या मान लो छः मिनट दे दिया जाए कि तीन, मान लो एक और सवाल ले लेते हैं कि चार व पाँच बजे के बीच, चार व पाँच बजे के बीच कब मिनट की सुई घंटे की सुई से छः मिनट पीछे होगी। मान लो छः मिनट पीछे बोल दे रहा तो छः मिनट को एंगल में चेंज करेंगे तो एक मिनट में छः डिग्री, तो छः मिनट को हम छः में गुणा कर लेते हैं तो छत्तीस डिग्री यहाँ पे। अब यह ठीक छत्तीस क्या रखेंगे, थीटे की जगह थीटा की जगह छत्तीस रखेंगे, थीटा बराबर जो होता है ग्यारह बटे दो माइनस तीस एच। तो वहाँ पे ये चीज़ ध्यान रखना है, यह गलती मत कर देना, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन है किरचॉफ का द्वितीय नियम किस पर आधारित है। किरचॉफ का द्वितीय नियम हमारा यहाँ पे अभी आपको ऊपर बताया था, द्वितीय नियम हमारा ऊर्जा संरक्षण पर आधारित है। अब किरचॉफ का द्वितीय नियम ऊर्जा संरक्षण, और किरचॉफ को द्वितीय नियम को किससे डिनोट करते हैं, के, और ऊर्जा को हम किससे डिनोट करते हैं, के सी एल आपका हो जाता है किरचॉफ कूलाम, के वी एल शायद इसको बोलते हैं, ठीक है। हम आगे इसको डिस्कस करेंगे, हमारा एक क्वेश्चन इससे आएगा रिलेटेड, ठीक है, तो के वी एल हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, महेश में कौन सी संधि है। महेश में हमारी कौन सी है, अभी हमने आपको बताया था महेश में, तो महेश में हमारी हो जाती है वृद्धि संधि, ठीक है। दीर्घ संधि हमने आपको बताया था, इसमें हमारा महिष आता है, और जब आपसे पूछा जाए महेश में कौन सी संधि, तो वह महेश में हमारी वृद्धि संधि होती है, ठीक है। महाधन ईश होता है इसका, अगर हम तोड़ेंगे महेश का तो महाधन ईश होता है महेश, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, स्टील में कितने परसेंट तक वेनेडियम स्प्रिंगनेस का गुण आ जाता है। तो पंद्रह परसेंट तक किसी भी स्टील में अगर हम वेनेडियम मिला देते हैं तो उसमें स्प्रिंगनेस का गुण आ जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पे एक एक क्वेश्चन यहाँ पे देखिए गलत हमने शायद रॉन्ग कर दिया। महेश में कौन सी संधि है, महेश में हमारी गुण संधि होगी। कैसे, देखिए महेश में गुण संधि कैसे होगी, हमने जब महेश को हमने तोड़ा तो महाधन ईश होता है। क्या होता है, महाधन ईश। हमने बताया कि जब दो परिवार आपस में मिलकर कोई तीसरा नया परिवार बनाता है तो उसे हमें क्या बोलते हैं, गुण संधि बोलते हैं। कैसे, यहाँ पे हमने आ, महा में क्या है हमारा आ है, प्लस इसमें क्या है ई है, लेकिन बनता हमारा क्या है ए बनता है। जब हम महा, देखो महेश का संधि विच्छेद होता है महाधन ईश, और महाधन ईश क्या होता है महेश होता है, और इस और हमारा ए आ जाता है। तो मतलब जब कोई दो परिवार, कोई अलग अलग दो परिवार मिलकर कोई तीसरा नया परिवार, देखिए एक परिवार ये है, एक दूसरा परिवार है, ये तीसरा परिवार है, तो जब दो परिवार अलग अलग कोई तीसरा नया तीसरा परिवार आप आपस में दोनों मिलकर बनते हैं तो वहाँ पर हमारी गुण संधि होती है। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा गुण संधि, ठीक है। आपको समझ में आया होगा, गलती से हमने वहाँ पर वृद्धि बताया है। तो महाधन ईश होगा हमारा गुण संधि। क्यों होगा कि जब कोई अलग अलग दो परिवार में आपस में मिलकर कोई तीसरा नया परिवार बनता है तो हमारी गुण संधि कहलाती है। वृद्धि संधि में क्या होता है, इन्हीं में से कोई दो में, जो दो अलग परिवार है ना, इन्हीं में से कोई आपस में मिलकर इन्हीं में से कोई बड़ा बन जाता है, मतलब इसमें आ होगा या बड़ी ई होगी, यहीं से मिलकर बड़ा बन जाता है, ठीक है। अब आ गया होगा समझ में। स्टील में कितने परसेंट तक वेनेडियम मिलाने से स्प्रिंगनेस का गुण बन जाता है, तो पंद्रह परसेंट तक इसमें मिलाने से स्प्रिंगनेस का गुण बन जा गुण आ, क्या हो जाता है इसमें स्प्रिंगनेस का गुण आ जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत धारा का मात्रक है। तो विद्युत धारा का मात्रक हमारा एम्पियर होता है, तो हमारा राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक, बाकी आपके मात्रक हमने आपको बता दिए। देखिए अभी हमने ऊपर हमने आपको बताया था, हमें डाउट हो गया था कि किरचॉफ के द्वितीय नियम को क्या बोलते हैं, किरचॉफ के द्वितीय नियम को क्या बोलते हैं, के वी एल बोलते हैं। ठीक है, के और वी क्या होता है, विद्युत वाहक बल या बोल सकते हैं, वी को विभव बोल सकते हैं, और एल क्या होता है हमारा लॉ नियम होता है। तो यहाँ से इसको हम पकड़ लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे पूछा गया था के वी एल क्या होता है, तो के वी एल के सी एल आपको समझ में आ गया था। के सी एल क्या होता है, के सी एल में आपका सिग्मा आई बराबर जीरो होता है, सिग्मा आई बराबर जीरो होता है के सी एल में। वो कैसे कि जो भी धारा किसी बिंदु पर आ रही हैं, उन जो किसी किसी भी बिंदु पर धाराएं आ रही हैं और जो धाराएं जा रही हैं, किसी ऐसा तो है नहीं कि केवल एक ही पॉइंट में धारा आ रही है, अब इस पॉइंट से कुछ धाराएं बाहर की ओर जा रही हैं, तो जो धाराएं आ रही हैं और जो धाराएं जा रही हैं उनका योग जीरो होता है। तो ये हमारा क्या होता है, किरचॉफ का प्रथम नियम। केवल इतना याद रखना है, सिग्मा आई बराबर क्या होता है, जीरो होता है। मतलब कि आपको समझाई दिया, अब ज़्यादा डिटेल है। चलिए के वी एल क्या होता है, के वी एल में हमारा जो सिग्मा we बराबर जीरो होता है, के वी एल में जो इसका जो विभवांतर होता है उनका हमारा जोड़ क्या होता है, जीरो होता है। तो हमारा सिग्मा we बराबर जीरो के वी एल होता है। चलिए किरचॉफ का द्वितीय नियम के बारे में एक ही पॉइंट ये पूछा जा सकता है कि किरचॉफ के द्वितीय नियम को किससे डिनो के, मतलब क्या लिख सकते हैं इसको, तो के वी एल लिख सकते हैं। और के वी एल क्या होता है, सिग्मा के वी बराबर या सिग्मा we बराबर जीरो। ठीक है, ये हमने सीख लिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं, सिलिकॉन किसका उदाहरण है। अच्छा यहाँ पे एक दो क्वेश्चन और हम आपको बता देते हैं, किरचॉफ का प्रथम नियम और किरचॉफ का द्वितीय नियम। किरचॉफ का प्रथम नियम आपका जो होता है ये है ओपन सर्किट और क्लोज सर्किट पे काम करता है। फिर से ढूंढ लीजिएगा, किरचॉफ का प्रथम नियम क्लोज सर्किट और ओपन सर्किट पे काम करता है, जबकि किरचॉफ का द्वितीय नियम जिसे के वी एल बोलते हैं यह केवल हमारा क्लोज सर्किट पर काम करता है। किस पर काम करता है, क्लोज सर्किट पर ही काम करता है। ठीक, तो उसको हम बोलते हैं सिग्मा we. ठीक, अब सिलिकॉन किसका उदाहरण है, सिलिकॉन देखिए एक दो एग्जांपल आपको सर ने बताया था ना, सिलिकॉन बताया था और एक एग्जांपल आपको शायद बताया था, आ, मुझे भी याद नहीं आ रहा। तो सिलिकॉन हमारा किसका उदाहरण होता है, अर्धचालक का होता है। ठीक है, लकड़ी वकड़ी जो है हमारी, ये लकड़ी तो हमारी कुचालक। देखिए चालक अचालक क्या है, देखिए जिसमें हमारी धारा का प्रवाहित धारा जिसमें करंट बहती है उस वो चालक होता है, जिसमें हमारी धारा नहीं बहती वो हमारी कुचालक होती है। तो कुचालक का एग्जाम्पल जैसे लकड़ी है, तो क्या लकड़ी, सूखी लकड़ी इसको बोलेंगे, सूखी लकड़ी में हमारा धारा प्रवाहित नहीं होती है तो वो हमारी कुचालक होती है। चालक जिसमें लोहा है, जिसमें हमारा करंट प्रवाहित होता है वो हमारा चालक होता है। और ये हमारा सेमीकंडक्टर अर्धचालक, जिस ये हमारा सिलिकॉन का उदाहरण है।
शायद जर्मेनियम है इस, एक, इसका एक और एग्जांपल। एवं वेग के मापन के लिए किया जाता है। कहने का मतलब यहाँ पे यहाँ पे पूछ रहा है जो हमारी पवन मतलब हवा, तो हवा का यहाँ पे स्पीड माप रहा मापना है। तो हवा की हमें स्पीड मापना है तो किसका प्रयोग करेंगे, तो एनोमोमीटर को हम एनोमोमीटर से हम हवा किसी भी पवन या हवा का हम वेग मापते हैं या इसकी स्पीड पता करते हैं। तो हवा की स्पीड मापने के लिए एनोमोमीटर का प्रयोग करेंगे। और इसके बाद एक और क्वेश्चन आता है, हवा का दबाव किससे मापते हैं, तो वा या उसको बोलते हैं वायु दाब, या हवा का प्रेशर किससे मापते हैं हम, वो हमारा बैरोमीटर से मापते हैं। ध्यान दीजिएगा यहाँ से क्वेश्चन आता है एग्जाम में। तो एनोमोमीटर से हवा का स्पीड मापेंगे, एनोमोमीटर से। बैरोमीटर से क्या मापते हैं, हवा का दबाव, ठीक है, हवा का दबाव, प्रेशर वर्ड याद रखिएगा, प्रेशर मापते हैं बैरोमीटर से। अब यहाँ पे हाइग्रोमीटर से क्या मापते हैं, आर्द्रता मापते हैं, ठीक है, जो वायुमंडल की जो आर्द्रता होती है वो हम हाइग्रोमीटर से मापते हैं। जो वायुमंडल की हवा की जो स्पीड है वो हम मापेंगे एनोमोमीटर से। और जो इस जो हमारा हवा का दबाव है वो हमारा बैरोमीटर से मापेंगे। और हाइड्रोमीटर से क्या मापेंगे, हाइड्रोमीटर से मापेंगे डेंसिटी, घनत्व मापेंगे। अमीटर से क्या मापेंगे, विद्युत धारा, धारा धारा को मापेंगे, मतलब धारा हमारी कितनी मात्रा है वो अमीटर से मापते हैं। एक गैल्वेनोमीटर आता है, तो आपने आज पढ़ा होगा, गैल्वेनोमीटर से हम धारा को कम मात्रा में मापते हैं, जबकि एमीटर में अधिक मात्रा में हम धारा को मापते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। मैग्नीज का मेल्टिंग पॉइंट यहाँ पे आपसे पूछा गया था, तो मैग्नीज का मेल्टिंग पॉइंट आपको पता होगा चौदह सौ पैंतालीस होता है मेल्टिंग पॉइंट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देख लेते हैं। यथेव में कौन सी संधि है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि यथेव में, तो काफ़ी लोगों ने इसका राइट आंसर दिया था, हमने इसका जब क्रॉस सेक्शनल चेक किया था तो एथेव में कौन सी संधि है हमारी, इसमें वृद्धि संधि। एथेव में क्या होता है कि दो परिवार आपस में मिलकर वही वही हमारे परिवार आपस में बड़ा कर लेते हैं। अगर एथेव का हम संधि विच्छेद करें तो एथेव का संधि विच्छेद हमारा निकल के आता एथा एथा धन एव, क्या निकल के आता एथा धन एव एथेव। अब यहाँ पे जब हमने आपको बताया था वृद्धि संधि में क्या होता है, वही हमारा बड़ा हो गया, बड़ा बन जाता है। देखो ए है ना, इसमें ए है, ठीक है, ए आई ए समझ सकते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है, आ है, इसमें पहले हमारा आ है, इसमें हमारा ए है। तो हमने वृद्धि संधि में बताया कि जब कोई अलग दो परिवार उन्हीं में से कोई बड़ा बन जाता है, मतलब इन्हीं में से कोई बड़ा बन जाता है, तो वहाँ पे वृद्धि संधि होती है। तो इसमें हमारा बड़ा बन गया, ए बड़ा बन गया, तो हमारा एथेव हो गया। देखो ए ना, ए बड़ा हुआ है तो इसमें थ लगा ए, तो एथेव हमें संधि विच्छेद याद होनी चाहिए। कैसे याद होगी वो आपको बुक प्रैक्टिस करोगे। एथेव का संधि विच्छेद क्या होता है, एथा धन ए होता है, एथा में क्या होता है, आ होता है, इसमें ए होता है, आ धन ए मिलके बन गया हमारा ए, मतलब ए आ रहा है, तो हमारी कौन सी संधि होगी, वृद्धि संधि। वृद्धि संधि क्या होती है, कोई अलग दो परिवार, उन्हीं में से कोई बड़ा बन जाता है, वृद्धि संधि होती है। दीर्घ संधि में क्या होती है, अपने ही परि अपने ही परिवार के दो लोग आपस में मिलकर बड़े, वही परिवार बड़ा बन जाता है, दीर्घ संधि होती है। गुण संधि क्या होती है, आ, एक ही पर अलग अलग परिवार के दो परिवार आपस में मिलकर कोई तीसरा परिवार बन जाता है, मतलब वन प्लस टू बराबर थ्री। ये किसका, देखिए यहाँ पे एक और अच्छा एग्जाम्पल हम समझाते हैं। यह उसका किस ये गुण का नहीं बता रहे हैं हम, उसका बता रहे हैं फ्रेंड्स, याद हाँ गुणी के बाद गुण संधि का एग्जाम्पल वन प्लस टू बराबर थ्री, ये गुण संधि का एग्जाम्पल है। आप कोई अलग दो परिवार आपस में मिलकर कोई तीसरा नया तीसरा परिवार बनाता है तो वो गुण संधि होती है। वृद्धि संधि आप आपस में दो परिवार मिलकर इन्हीं में से कोई एक या दो परिवार हमारा इन्हीं में से कोई बड़ा बन जाता है, वो हमारी वृद्धि संधि कहलाती है। दीर्घ संधि में क्या होता है, वन प्लस वन, मतलब आपस में अपने ही परिवार के दो लोग आपस में मिलकर उसी का परिवार बड़ा बन जाता है, वो हमारी दीर्घ संधि होती है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा इससे, ठीक है। के सी एल क्या होता है, यहाँ पे शायद फिर से क्वेश्चन रिपीट हो गया क्या, चलिए के सी एल यहाँ पे नहीं नहीं शायद रिपीट हुआ, हम क्योंकि पीछे आपको एग्जाम्पल में आपको समझा दिए थे। के सी एल क्या होता है, किरचॉफ का प्रथम नियम होता है। के क्या होता है, किरचॉफ होता है। सी हमारा कूलाम होता है, एल हमारा लॉ होता है, नियम होता है। तो सिग्मा आई बराबर क्या होता है, आई बराबर होता है जीरो जीरो। ये क्या होता है, ये एग्जाम में पूछ लीजिएगा कि किरचॉफ का प्रथम नियम क्या होता है, तो यही ऑप्शन में दिए होंगे, सिग्मा आई बराबर जीरो मतलब हमारा होता है किरचॉफ का प्रथम नियम। किरचॉफ का द्वितीय नियम अगर आपसे पूछा जाए तो किरचॉफ का द्वितीय नियम में सिग्मा आई बराबर वी हो, क्या हो जाता है, सिग्मा आई की जगह वी होता है, क्या होता है, सिग्मा we बराबर जीरो, सिग्मा we बराबर क्या होता है हमारा जीरो किरचॉफ के द्वितीय नियम में। सिग्मा आई हमने समझा दिया, सिग्मा we भी बता दिया कि क्या होता है, ठीक है। चलिए, किसी राड का क्षेत्रफल बढ़ेगा तो प्रतिरोध क्या होगा। कई लोग कह रहे थे क्वेश्चन रिपीटेड है, देखिए हर क्वेश्चन में हमने चेंज, अगर यहाँ पे पूछा गया किस किसी राड का क्षेत्रफल बढ़ेगा तो हमने पीछे क्वेश्चन आपसे पूछा किसी राड का क्षेत्रफल घटेगा तो क्या परिवर्तन होगा, तो क्वेश्चन चेंज थे, कहीं सेम क्वेश्चन नहीं थे। तो यहाँ पे पूछा किसी राड का क्षेत्रफल बढ़ेगा, मान लो ये राड है, पहले राड ऐसी थी, पहले राड ऐसी थी, इसका क्रॉस सेक्शनल हमने बढ़ा दिया, मतलब इसका डायमीटर हमारा बढ़ा दिया, तो ये हो गया। तो इसमें हमारा आराम से इसमें क्या होगा, प्रेशर नहीं पड़ेगा, प्रतिरोध में हमारा जब प्रेशर नहीं पड़ेगा तो उसमें हमारा प्रतिरोध कम होगा, इसमें प्रतिरोध में रुकावट ज़्यादा आएगी, जब रुकावट ज़्यादा आएगी तो प्रतिरोध ज़्यादा होगा, प्रतिरोध का मान बढ़ेगा। तो यहाँ पे पूछा गया किसी राड का क्षेत्रफल बढ़ेगा तो हमारा ये चित्र बनेगा, बढ़ेगा तो इसमें हमारा प्रतिरोध आराम से जाएगा, मतलब प्रतिरोध पर रुकावट कम पड़ेगी, जब रुकावट कम पड़ेगी तो हमारा घटेगा, प्रतिरोध क्या हमारा घटेगा। अगर क्रॉस सेक्शनल कम की बात कर देता तो हमारा डायमीटर छोटा होता है, यहाँ पे रुकावट ज़्यादा आती, प्रतिरोध का हमारा डायमीटर फिर हमारा क्या होता है, प्रतिरोध हमारा वहाँ पे बढ़ता। चलिए आपको क्वेश्चन आ गया होगा समझ में। क्रोमियम में क्या मिलाने से स्टेनलेस स्टील बनती है, यहाँ पे क्वेश्चन बनाया पूछा गया था। तो क्रोमियम में निकल मिलाने से हमारा क्या बनती है, स्टेनलेस स्टील बनती है, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है घंटे वाली सुई, चलिए घंटे वाली सुई एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाती है? तो घंटे वाली सुई कैसे निकालते हैं आपको पता होगा, साठ घंटे वाली सुई क्या होती है आपको पता है कि देखिए इसको एक और एग्जांपल हम समझ लेते हैं, ये बारह होता है, यहाँ पर छः होता है। आपको पता है कि इस सब में गैप होता है, ये ग्यारह होता है, ये दस होता है, ये छः, मतलब इस प्रकार से पाँच, ये चार, ये तीन, ये दो, सब में क्या होता है गैप होता है। एक एक और ये एक गैप का मान होता है पाँच डिग्री, सॉरी देखिए बारह गैप होते हैं, कितने होते हैं बारह गैप होते हैं। बारह गैप बराबर तीन सौ साठ। बारह गैप हमने क्यों लिखा क्योंकि एक चक्कर हमारे बारह गैप के बराबर होते हैं और बारह गैप बराबर तीन सौ साठ, तो बारह बराबर कितना हो गया तीन सौ साठ, और एक गैप में हमारे कितने होते हैं पाँच मिनट होते हैं। इस प्रकार से यहाँ से हम जब निकालेंगे उसको सॉल्व करेंगे तो हमारा वन अपान टू आ जाएगा, ठीक। तो घंटे वाली सुई एक मिनट में कितने डिग्री का एंगल बनाती है, एक बटे दो बनाती है। हम ऐसे भी समझ सकते हैं साठ मिनट बराबर तीस, ठीक। कैसे ये कैसे हुआ, ये तीस बराबर ये साठ बराबर तीस कैसे हुआ, ऐसे हुआ। देखिए ये हमारा जब हमारा तीन बजा था, ये हमारा मान लो तीन है, ये हमारा दो है, जब हमारा तीन बजा था तो सुई हमारी यहाँ पे थी, और जब हमारा चार बज गया तो हमारी सुई यहाँ पर आ गई। तो यहाँ पे जब आपको पता है एक गैप का मान होता है, एक गैप का मान होता है आपको पता है पा, पाँच मिनट होता है, ठीक। एक गैप का मान होता है पाँच मिनट और एक मिनट का मान होता है छः डिग्री। तो छः डिग्री जब इसमें हम गुणा कर देते हैं तो तीस आ जाता है, ठीक है। आपको समझ में आया कि जब एक घंटे का अंतर होता है तो एक गैप होता है, एक गैप का मान होता है पाँच मिनट, एक मिनट में हमारा छः डिग्री तो तीस आ जाता है। तो यही हमारा कि जब छः घंटा एक साठ मिनट या एक घंटा बोल सकते हैं, तो छः साठ सॉरी हमने डिग्री लगा दिया, तो साठ मिनट बराबर एक घंटा, साठ मिनट बराबर क्या होगा यहाँ पे तीस तीस डिग्री होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक बराबर क्या निकल के आ जाएगा, एक बटे दो निकल के आ जाएगा, ठीक है। यहाँ से एक निकालेंगे एक डिग्री बराबर तो एक बटे दो आ जाएगा। अब आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए चलिए क्वेश्चन हमारे इतने ही थे। तो वीडियो कैसे लगा है, कहीं पे थोड़ा बहुत तो मिस्टेक होता रहता है क्योंकि इतने बड़े लंबे वीडियो में है ना, तो बताना थोड़ा सा मुश्किल होता है। एक ही वीडियो में हमने सबको समझाने की कोशिश किया है, हर एक क्वेश्चन को डिटेल में बताने की कोशिश किया है। अगर थोड़ा बस कहीं मिस्टेक हुआ होगा, बिल्कुल हुआ हमें भी पता है, तो जहाँ पर भी हुआ है मिस्टेक उसके लिए सॉरी। और हम अगर मान लो अगर हमने सौ परसेंट पे सौ परसेंट में नब्बे परसेंट अगर हमने आपको सिखा दिया है तो हमारे हिसाब से आपको बहुत कुछ सिखा दिया। अगर आपको लगता है कि हम इस वीडियो से हमने बहुत कुछ सीखा है तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा कि हाँ हमने वीडियो पूरा देखा है, और वीडियो कैसा लगा ये भी बताइएगा तो हमें बहुत अच्छा लगेगा, ठीक है। वीडियो को शेयर कीजिए जिससे कि इसमें अधिक से अधिक ज्वाइन कर सकें, हमारे चैनल को इसमें सब्सक्राइब कर सकें, क्योंकि आप ही का सहयोग है जिससे हमारा चैनल चलता है। तो आपको क्या करना है, इस वीडियो को शेयर करना है, ठीक है फ्रेंड्स, इतना कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसा लगा। हमारे चैनल में नए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पीडीएफ जो है इसकी पीडीएफ हम डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में डाल देंगे, तो वहाँ पर इसकी पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर लीजिएगा, अपने पास में रख लीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा, ये जरूर याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। बाय बाय, फिर मिलते हैं कल।